Hello friends, welcome to Gargiclasses. Rajasthan History में अपन मॉडर्न हिस्ट्री की बात करना शुरू कर चुके हैं, जिसके बारे में एक वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, लेक्चर 41, जिसमें अपन ने Freedom Movement से रिलेटेड जो प्री टेक्स्ट था रिवोल्ट 1857 से पहले का, कि कैसी कंडीशन, कैसी सिचुएशन प्रिवेल कर रही थी, कौन-कौन सी यहाँ पर कैंटोनमेंट्स थी, कहाँ-कहाँ पर कौन-कौन से पॉलिटिकल एजेंट्स थे वो पोस्टेड थे। साथ में ये भी देखा कि कौन-कौन से प्रिंसली स्टेट्स ने या जो राजस्थान में प्रिंसली एस्टेट्स थे उनके किंग्स ने कौन सी डेट को ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ में ट्रीटी साइन की थी और ईस्ट इंडिया कंपनी से ट्रीटी साइन करने की वजह क्या थी, वो सारी चीज़ें अपन ने जानने की कोशिश की। आज अपन देखेंगे 1857 रिवोल्ट का क्या कोर्स रहा, किस तरीके से राजस्थान में ये जो रिवोल्ट था इसका इफेक्ट देखा गया, वो जानने की कोशिश करेंगे। इससे पहले छोटी सी एक इन्फॉर्मेशन है, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो आप प्लीज़ ज्वाइन कर लो। वहाँ पर पूरी डिटेल अवेलेबल है कि आप कोई भी नोट्स अगर अवेल कराना चाहते हैं, लेना चाहते हैं तो परचेज़ कर सकते हैं। डिटेल सारी टेलीग्राम चैनल पे गिवन है। और यहाँ पर भी आपको कुछ प्रोसेस मैं बता देता हूँ, वहाँ पर पूरी अमाउंट कौन से नोट्स के लिए कितना है और कौन सा नोट्स किस लेक्चर तक कंपाइल्ड है, वो सारी डिटेल वहाँ पर गिवन है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, अकाउंट नंबर ये रहे, I F S C code ये रहा और बैंक, बैंक एस बी आई bank है। और सिंपल सा प्रोसेस है कि आपको पे करना है, पे करने के बाद में आपको रिमार्क जब पे करो, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन आप करोगे तो उसमें रिमार्क में आप अपना खुद का नाम और साथ में सब्जेक्ट का नाम लिखें, और जैसे ही सक्सेसफुल पेमेंट का आपकी स्क्रीन आ जाए तो स्क्रीनशॉट ले लो। स्क्रीनशॉट को आप इस मेल आईडी पे भेज सकते हो या फिर इस कंटेक्ट नंबर पे टेलीग्राम कर सकते हो। और इसके बाद में विद इन 10 आवर्स, हो सकता है कि आप रात को अगर भेजते हो तो सुबह तक आपको नोट्स मिल जाएंगे, या फिर आप दिन में भेजते हो तो विद इन 2 आवर्स आपके टेलीग्राम पे या जो भी आप मेल करोगे तो आपकी मेल आईडी पे आपको रिवर्ट मिल जाएगा, नोट्स मिल जाएंगे। या फिर आप टेलीग्राम पे स्क्रीनशॉट भेजते हो तो टेलीग्राम पे आपको रिवर्ट मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आप वॉलेंटरीली कंट्रीब्यूट करना चाहते हो, डोनेशन देना चाहते हो, तो उसके लिए भी आपको एक तरीके से मैं थैंक यू कहूँगा। और ये अकाउंट नंबर पे आप, आप अपनी इच्छा से डोनेट भी कर सकते हैं, जिससे कि Gargi Classes और अच्छे से परफॉर्म कर पाएँ आप लोगों के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का लेक्चर। देखो, 1857 रिवोल्ट की जब बात की जाए तो इसका कहीं ना कहीं आइडिया तो लगना शुरू हो गया था ब्रिटिशर्स को, क्योंकि इनकी जो एक्टिविटीज़ थी ना उनका ऑब्जेक्शन होना शुरू हो गया था और वो चीज़ कहीं ना कहीं फेस भी की जा रही थी। जैसे कि 29 मार्च ऑफ 1857।
को ही एक सोल्जर मंगल पांडे ने, मूवी भी आ चुकी है आम-, आमिर खान की, आपने देखी हो तो, तो मंगल पांडे नाम के सोल्जर ने थर्टी फोर्थ रेजिमेंट बैरकपुर कैंटोनमेंट में रिवोल्ट करना शुरू कर दिया था अपने साथियों के साथ में मिलके। ठीक है, तो कहने का मतलब जो रिवोल्ट मई जून में आउटब्रेक जिसका कंसिडर किया गया था, वो कहीं ना कहीं उसकी शुरुआत, उसकी अप्रीहेंसिव एक होती है ना कि हाँ एक डर सा या फिर एक आइडिया लगना शुरू कि वाकई में आगे कुछ ना कुछ अनहोनी हो सकती है, तो उसका आइडिया ब्रिटिशर्स को पहले लग चुका था जब मंगल पांडे ने ये अपनी एक तरीके से कैंपेन शुरू कर दी थी। फिर उसके बाद में 10 मई अठारह सौ सत्तावन में, अठारह सौ सत्तावन को 10 मई के दिन मेरठ में पहला सायरन, पहला, पहला बिगुल बजाया गया था अठारह सौ सत्तावन की रिवोल्ट का। ठीक है, और अगर अपन इंडिया में पर्टिकुलर राजस्थान की, जैसे अपन राजस्थान हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो राजस्थान हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो राजस्थान में जितने भी राजे रजवाड़े थे ना, मैक्सिमम ने ब्रिटिशर्स का साथ दिया था। इसकी वजह हमने बात की कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ में 1817 से लेके 1823 के बीच में जो ट्रीटीज हुई थी ना डिफरेंट प्रिंसली स्टेट्स की, उसकी वजह से वो कहीं ना कहीं बाउंडेड थे। दूसरा, वो कहीं ना कहीं एक कंफर्टेबल जोन में आ गए थे कि चलो ठीक है, अब अपने को लड़ाइयाँ तो नहीं लड़नी पड़ेगी, क्योंकि जब भी कोई लड़ाई होगी, चाहे मराठे अटैक करें या कोई और पिंडारी अटैक करें, तो अंग्रेज़ हमें बचा लेंगे। तो उस बिलीफ के चलते उन, उन्होंने अपनी एक लॉयल्टी दिखाई ब्रिटिशर्स के टुवर्ड्स। ठीक है, तो उस वजह से मोस्ट ऑफ द राजस्थान के रूलर्स ने ब्रिटिशर्स का सपोर्ट किया था इस रिवोल्ट के टाइम पर। ठीक है, क्योंकि ये चीज़ अपन ने बात कर ही ली ऑलरेडी। इसके अलावा बीकानेर स्टेट इकलौता ऐसा था जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को दबाने के लिए, बीकानेर का किंग था उस टाइम पे महाराजा सरदार सिंह, वो तो पंजाब तक अपनी आर्मी को लेकर के चला गया था इस पूरे रिवोल्ट को, इस पूरी क्रांति को दबाने के लिए। आप समझ सकते हो कितना ज़्यादा मतलब लॉयल थे ये लोग। ठीक है, और जोधपुर का महाराजा मान सिंह था ना, उसने हमेशा से एंटी ब्रिटिश एलिमेंट्स ही प्रेजेंट किए हैं। तो आप देखो, एक तो बीकानेर के राजा जिसने अपनी आर्मी लेकर के वो लड़ने चले गए रिवोल्ट को दबाने के लिए, और दूसरी तरफ महाराजा मान सिंह ऑफ जोधपुर, उसने एंटी ब्रिटिश एलिमेंट हमेशा से शो किए हैं अपने, जब भी कोई एक्टिविटी उसने कंडक्ट करने की कोशिश की। अब अपन देख लेते हैं कि किस तरीके से ये पूरा जो रिवोल्ट था एक सिपाही म्यूटिनी, मतलब सिपाहियों का एक विद्रोह बन के निकला। तो उसमें जितने भी इंपॉर्टेंट कैंटोनमेंट्स थी, उन कैंटोनमेंट्स में अपन देखते हैं क्या-क्या एक्टिविटीज़ हुई थी इस रिवोल्ट के ड्यूरिंग, जिसमें सबसे पहले आता है नसीराबाद रिवोल्ट। नसीराबाद की अगर बात की जाए तो नसीराबाद छावनी को स्टैब्लिश किया गया था सर ऑक्टरलोनी के द्वारा। ठीक है, इसको स्टैब्लिश किया गया था सर ऑक्टरलोनी के द्वारा। अब नाम तो ऑक्टरलोनी है और नाम रखा नसीराबाद इस कैंटोनमेंट का, इस छावनी का। तो इसकी वजह थी कि इसको एक उपाधि मिली हुई थी और उस उपाधि का नाम था नासिर उद्दौला। क्या नाम था? नासिर उद्दौला। तो उसी नाम के बेसिस पे नसीराबाद नाम से एक कैंटोनमेंट स्टैब्लिश की गई। साथ में एक मोती कटला नाम से मार्केट है, अजमेर आप जाओ तो मोती कटला नाम से मार्केट है, वो मार्केट भी स्टैब्लिश किया। वो जो मार्केट था उसको ये जो सर ऑक्टरलोनी था उसकी वाइफ का नाम था, एक टैग दिया हुआ था, मोती बेगम नाम बोला जाता था उनको। क्या? मोती बेगम। तो उनके नाम पे ये मार्केट स्टैब्लिश किया गया था मोती कटला। तो ये आप इन्फॉर्मेशन याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब होता क्या है, जैसे ही मेरठ में आउटब्रेक होता है 10 मई अठारह सौ सत्तावन को, तो उसकी इन्फॉर्मेशन भी कहीं ना कहीं नसीराबाद तक पहुंच जाती है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि agent to governor general Rajasthan में कौन था? George Patrick Lawrence. तो उसके पास में ये इन्फॉर्मेशन पहुंचती है 19 मई अठारह सौ सत्तावन को। और कोइंसिडेंस ये था कि उसी टाइम पे बंगाल की फिफ्टींथ नेटिव इन्फेंट्री थी वो अजमेर मतलब नसीराबाद वाले रीजन में आई हुई थी। और उनको जैसे ही पता पड़ा कि भाई मेरठ में भी रिवोल्ट किया जा रहा है, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया जितने भी सोल्जर्स थे, ऑल ओवर इंडिया नहीं नॉर्दर्न इंडिया की बात करें पर्टिकुलरली, तो वहाँ पे जो सोल्जर्स थे उनमें एक रिसेंटमेंट था, एक नाराज़गी थी अंग्रेज़ों को लेकर के। कारण मैंने बताए थे बहुत सारे, जिनमें एक कारण तो था गाय और सुअर की चर्बी। दूसरा कारण क्या था, द सेकेंड रीज़न वॉज कि उनको फोर्सफुली आउट ऑफ इंडिया, मतलब इनकी खुद की टेरिटरी के बाहर उनको सर्विस के लिए ले जाया जाता था, जबकि वो कहते थे कि भाई हमारे धर्म में, हमारे रिलीजन में समंदर पार करना, if you cross the seas then that means you are losing your religion like that. तो वो सारी इश्यूज थे उनके साथ में। तो वो कहीं ना कहीं रिसेंटमेंट था, पेमेंट्स में कहीं ना कहीं गैप्स थे। अंग्रेज जो सोल्जर्स थे उनकी पेमेंट्स बहुत ज़्यादा हुआ करती थी और इंडियन नेटिव जो सोल्जर्स थे उनकी पेमेंट्स बहुत कम हुआ करती थी। तो इन सारी वजह से कहीं ना कहीं उनमें नाराज़गी तो पहले से थी। तो रही सही में एक बार एक चिंगारी लगी, शुरुआत की मंगल पांडे ने, फिर मेरठ में हुई और फिर उसकी चिंगारी राजस्थान में भी पहुंच गई। और राजस्थान में जैसे ही मई 18 को ये चिंगारी पहुंची तो ये जो नेटिव इन्वेंट जो इन्वेंट्री आई हुई थी ना इन्फेंट्री, तो उन्होंने क्या कर दिया, रिवोल्ट शुरू कर दिया नसीराबाद में ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में 28 मई को दोपहर 3 बजे के लगभग।
ठीक है, तो इस तरीके से आप समझ सकते हो कि कैसे मेरठ से एक इन्फॉर्मेशन आई और उस इन्फॉर्मेशन की बेसिस पे फिफ्टींथ नेटिव इन्फेंट्री के सैनिकों ने ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट में रिवोल्ट करना शुरू कर दिया। इसी के साथ साथ में इस जो फिफ्टींथ इन्फेंट्री थी इसका इन्फ्लुएंस थर्टीएथ नेटिव इन्फेंट्री पे भी गया और उन्होंने भी रिवोल्ट को ज्वाइन कर लिया। तो ऐसे करके नसीराबाद की जो पूरी कैंटोनमेंट थी उसमें आग लगना, विद्रोह का लूटना, ये सारा काम शुरू हो गया। इंग्लिश ऑफिसर था एक, उसका नाम था नेबेरी। क्या नाम था? नेबेरी। उसको तो मार ही दिया था इन लोगों ने रिवोल्ट करते हुए, और फिर उसके बाद में उनका टारगेट हो गया था दिल्ली की तरफ जाना। ठीक है, तो ऐसे करके नसीराबाद रिवोल्ट अपनी त-, अपने तरीके से आगे बढ़ता है। नेक्स्ट है नीमच रिवोल्ट। नीमच रिवोल्ट की अगर बात करें तो जैसे ही नसीराबाद में जो एक तरीके से रिवोल्ट शुरू हुआ था इसकी इंफॉर्मेशन नीमच पहुंची, तो वहाँ पर एक मिलिट्री ऑफिसर था, क्या नाम था? कर्नल एबॉट। ठीक है, तो इसने वहाँ पर सोल्जर्स को एक तरीके से प्रेशराइज करना शुरू किया, क्योंकि इसको डर था कि ये रिवोल्ट अगर नसीराबाद में हो गया तो नीमच के अगर सैनिकों में भी अगर थोड़ा बहुत भी इसकी चिंगारी फैल गई है, फैल जाएगी तो आगे प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। तो इसने कर्नल एबॉट ने सोल्जर्स को फोर्सफुली एक शपथ दिलाई, एक ओथ दिलाई लॉयल्टी की, वफादारी की। कब? जून दो अट्ठारह सौ सत्तावन को। उसी टाइम पे एक कैवलरी सोल्जर, घुड़सवार था जिसका नाम था अली बेग, वो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में था और उसने ये कहा कि ब्रिटिशर्स ने ही अपनी खुद की जो एक शपथ थी उसको नहीं निभाई, तो हमारे ऊपर क्यों ये दबाव? क्या ब्रिटिशर्स ने गलत तरीके से अवध को नहीं हड़पा? आप अगर मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ोगे तो उस टाइम पे अवध को एक लीगल आयर नहीं होने की वजह से हड़प नहीं, बैड एडमिनिस्ट्रेशन की वजह से हड़प लिया था। झांसी को लीगल आयर की वजह से, कि झांसी में जो था, जो आयर था रानी झांसी का बेटा, वो अठारह साल से कम था, तो बोले कि ये माइनर है तो इसको नहीं बिठाएंगे, तो झांसी को तो ऐसे हड़प लिया था अंग्रेजों ने। दूसरा अवध में ये कहा कि बैड एडमिनिस्ट्रेशन है, यहाँ का शासन प्रशासन, यहाँ का जो नवाब है वो ढंग से नहीं चला रहा है। तो ऐसे करके मतलब बहुत सारे, नागपुर हो गया, उदयपुर को भी एक बार अशरफ किया था, बट उदयपुर को तो बाद में रिलीज़ कर दिया गया था, सतारा को भी किया था। तो ऐसे करके ऑल ओवर इंडिया बहुत सारे प्रिंसली स्टेट्स को ब्रिटिशर्स ने एक तरीके से अपने अंडर में लेना शुरू कर दिया था 1857 से पहले। तो वो भी कहीं ना कहीं एक नाराज़गी का कारण था। तो ये जो सोल्जर था ना, कैवलरी सोल्जर अली बेग, तो इसने तो नाराज़गी में कह दिया, बोला ब्रिटिशर्स ने ही अपनी खुद की ओथ को नहीं माना या नहीं खड़े रहे वो अपनी बात पे, तो हमारे ऊपर दबाव क्यों? हम भी इस चीज़ के लिए एहसानमंद नहीं हैं कि हम ये प-, इस ओथ की पालना करें। क्या आपने अवध को गलत तरीके से नहीं हड़पा? ये चीज़ उसने बोली। तो इसका रिजल्ट क्या हुआ? 3 जून अठारह सौ सत्तावन को रात को ही नीमच में भी सिपाहियों ने रिवोल्ट करना शुरू कर दिया। उन्होंने छावनी को लूट लिया और दिल्ली पहुंच गए, चित्तौड़गढ़, हमीरगढ़ और बनेड़ा शाहपुरा होते हुए। और उन्होंने दिल्ली में जाकर के वहाँ पर जो रेवोल्यूशनरी मेरठ वाले जो थे ना, उनको ज्वाइन कर लिया और ब्रिटिशर्स पे फियर्सली अटैक किया, ज़बरदस्त अटैक किया वहाँ पर ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में। यहाँ पर कैप्टन शॉवर था, वो कैप्टन शॉवर्स जो था ना, वो जान बचा करके महाराणा स्वरूप सिंह के शरण में गया और वहाँ पर उसको स्वागत किया गया बाकायदा। अब स्वागत किया गया तो फिर उसके बाद में शॉवर्स ने मेवाड़ के किंग से बोला कि भाई आप मेरी हेल्प करो। तो मेवाड़ के राजा से अपनी खुद की एक पूरी फोर्स बनाता है। फिर ये कैप्टन शॉवर्स, एजीजी लॉरेंस, ये मिलके और फिर बाद में बूंदी की सेना को और अपने साथ में लेते हैं और फिर नीमच पहुंच जाते हैं। कहने का मतलब शॉवर्स नीमच पहुंच जाता है मेवाड़ की फोर्सेस के साथ में, और एजीजी जो लॉरेंस था ना, पैट्रिक लॉरेंस, वो कोटा और बूंदी की फोर्सेस को शॉवर्स की हेल्प करने के लिए भेज देता है। तो अल्टीमेटली ये फोर्सेस मिलके नीमच पे अटैक करती हैं और ब्रिटिशर्स ने नीमच में जो रिवोल्ट हुआ था उसको सप्रेस कर दिया था 8 जून अठारह सौ सत्तावन को। मतलब नीमच फिर से उनके हाथों में आ चुका था बहुत ही जल्दी, 5 दिन के अंदर अंदर ही। ठीक है, ऐसे ही नेक्स्ट जो कैंटोनमेंट है वो है एरिनपुरा। एरिनपुरा जो है वो आज तो पाली में है, पर उस टाइम पे जोधपुर प्रिंसली स्टेट में हुआ करता था। तो 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को एरिनपुरा कैंटोनमेंट जो कि जोधपुर स्टेट में था, वहाँ पर भी इंडियन यूनिट्स ने ब्रिटिश फोर्सेस के अगेंस्ट, मतलब ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में रिवोल्ट करना शुरू कर दिया। इस मार्च में ये जैसे ही यह रिवोल्ट शुरू हुआ तो इन्होंने क्या एक नारा दिया, दिल्ली चलो मारो फिरंगी, चल ठीक है, चलो दिल्ली मारो फिरंगी। और जैसे ही वो एरिनपुरा से आगे निकले तो आहुआ के ठाकुर कुशल सिंह थे, कुशल सिंह चंपावत, उन्होंने भी इनका साथ देना शुरू कर दिया, जिन्होंने ब्रिटिशर्स का अगेंस्ट जाना, मतलब ये जो रिवोल्टर्स थे ना सैनिक, इनका साथ दिया था कुशल सिंह चंपावत ने, जो कि आहुआ के थे। और इनके साथ में इन्होंने लीड किया और कैसे भी करके ब्रिटिश एम्पायर को उखाड़ने के लिए ये तैयार हो चुके थे। कुशल सिंह चंपावत जो थे वो महाराजा तख्त सिंह था जोधपुर का उस टाइम पे, ठीक है। तो महाराजा तख्त सिंह के जितने भी फ्यूडल लॉर्ड्स थे ना, उन लॉर्ड्स अबोर्ड्स नहीं है, lords L O R D S, तो जितने भी सामंत थे ना, उन सामंतों में जो हॉस्टाइल जो थे ना, जो दुश्मनी पे आ चुके थे, क्योंकि ये इनका अलाइनमेंट कुछ ज़्यादा ही ब्रिटिशर्स से हो गया था, और थोड़ी अगर जो पहले के जो रूलर्स थे जिन्होंने किस तरीके से अपना पूरा अंपायर बढ़ाया था, लोगों का कॉन्फिडेंस जीता था, तो आते आते क्या ब्रिटिशर्स के इन्फ्लुएंस की वजह से ये जो राजे रजवाड़े जो थे ना, वो भी कहीं ना कहीं इनफेक्टिव होना शुरू हो गए थे। बस ये सोचना शुरू कर दिया था कि अपनी बात बननी चाहिए, बाकी जो लोग हैं वो परेशान हो तो हों। इससे बारे में अपन आगे रिवोल्ट भी पढ़ेंगे, बिजोलिया आंदोलन पढ़ेंगे, भीलों के मूवमेंट पढ़ेंगे, जहाँ पर उन लोगों पर जो प्रिंसली स्टेट से जो राजे रजवाड़े थे वो ध्यान ही नहीं देते थे बेचारे बेचारों पे, तो उनको कहीं ना कहीं मजबूरन एक जो रिवोल्ट करने की नौबत आ गई थी। ठीक है, तो चलो वो तो आगे देखेंगे। तो कुशल सिंह चंपावत भी एक ऐसे ही सामंत थे जो महाराजा तख्त सिंह ऑफ जोधपुर के अगेंस्ट में खड़े रहते थे, और जितने भी जो सामंत थे ना जोधपुर के, जिनमें हॉस्टाइल थे महाराजा तख्त सिंह के, उनके लीडर थे ये कुशल सिंह। तो इस तरीके से हुआ क्या था, पूरा अगर डेवलपमेंट देखें कि ये कैसे हॉस्टिलिटी इंक्रीज होती है, तो बिठोड़ा करके एक जगह है, गांव है, गांव है क्या गांव था, तो वहाँ पर एक इशू चल रहा था कि बोलो उत्तराधिकारी कौन बनेगा। तो उस टाइम पे तख्त ये जो कुशल सिंह चंपावत जो थे ना, इन्होंने एक अनफेयर इंटरफेरेंस करनी शुरू कर दी थी। कहने का मतलब थे तो ये सामंत, पर अपना एक इंटरफेरेंस दिखाया वहाँ पर, अपनी टांग अड़ा दी, तो उसकी वजह से कहीं ना कहीं तख्त सिंह इनसे नाराज़ हो गया। दूसरी बात ये थी कि तख्त सिंह इनसे जो टैक्स लेने की बात करता था ना आउवा वाले रीजन से, तो उसको टैक्स को देने से भी मना कर दिया कुशल सिंह चंपावत ने। इसके आगे आप देखोगे तो बिठोड़ा वाले रीजन में जो है, जो लीगल आयर था ना, मतलब जो उत्तराधिकारी था, उसको अप्रैल 1857 में इस कुशल सिंह चंपावत की फोर्स ने अटैक किया बिठोड़ा पे, और वहाँ पर जो लीगल आयर था कांजी, उसको मार दिया। तो और ज़्यादा दुश्मनी बढ़ गई इन दोनों के बीच में। तख्त सिंह जो जोधपुर मारवाड़ का था और दूसरी तरफ उसी का सामंत कुशल सिंह चंपावत ऑफ आउवा, उनके बीच में और बढ़ गई। तो इसका बदला लेने के लिए तख्त सिंह ने अपनी एक आर्मी भी भेजी आउवा में कि भाई उसको कुशल सिंह चंपावत को मारो या उसको हराओ। तो होता क्या है, कुशल सिंह चंपावत जिन हॉस्टाइल फ्यूडल्स का सपोर्ट करता है महाराजा तख्त सिंह के अगेंस्ट में, उन लोगों का पूरा ग्रुप होता है, जैसे कि गुलेर का हो गया, गुलेर का सामंत हुआ, असोप का सामंत हो गया, अलनियावास का सामंत हो गया, इन सामंतों ने भी इस कुशल सिंह चंपावत का ही सपोर्ट किया। तो अल्टीमेटली हुआ क्या, ये जो अटैक करवाया ना तख्त सिंह ने, ये फेल हो जाता है, क्योंकि सपोर्ट बहुत ज़्यादा हो गया था कुशल सिंह के पास में। तो इस वजह से कहीं ना कहीं जो राजा ने, तख्त सिंह ने कोशिश की थी कुशल सिंह चंपावत को हराने की, आउवा वाली जो उसका खुद का परगना था उसको हड़पने की या उसको सप्रेस करने की, तो वो टास्क फेल हो जाती है। उस टास्क में जोधपुर प्रिंस फेल हो जाते हैं। तो ऐसे करके आगे बढ़ें तो सितंबर आते आते 1857 में रिबेलियन आउटब्रेक हो ही गया था, मई में हो चुका था आउटब्रेक। तो जोधपुर रीजन में जो जोधपुर लेजियन फोर्स थी ना, वहाँ पर अटैक किया गया। ये जो कुशल सिंह थे आउवा के, ये सुगाली माता के भक्त थे, इनके गांव में आहुआ में ही सुगाली माता का मंदिर था, तो इन्होंने सुगाली माता से आशीर्वाद लिया और उसके साथ में अपने जो खुद के साथ के जो सैनिक थे जो रिवोल्ट करते आ रहे थे ना एरिनपुरा वाली छावनी से, उन लोगों से साथ में लिया। तो कहने का मतलब दो फोर्सेज हो गई, एक तो आहुआ वाले ये कुशल सिंह और दूसरा कौन सा, जो कैंटोनमेंट में एरिनपुरा कैंटोनमेंट में जिन सिपाहियों ने, जिन सोल्जर्स ने रिवोल्ट किया था, ये कंबाइंड फोर्सेस होकर के और इन्होंने फिर अटैक कर दिया जोधपुर पे और जोधपुर को फिर वहाँ पे हरा दिया था। ठीक है, तो ऐसे करके सारा जो रीजन है यहाँ पे ब्रिटिशर्स के बीच में जोधपुर आई, जोधपुर फोर्सेस थी, तो उनको भी आहुआ के पास में बिठोड़ा एक गांव जो अपन ने देखा वहाँ पर हरा दिया जाता है। ठीक है, और इस बैटल में अंग्रेज़ों की तरफ से जो लड़ रहा था उसका नाम था लेफ्टिनेंट हेथकोट। क्या नाम था? लेफ्टिनेंट हेथकोट, और उसको भी मार दिया गया था इस बैटल में। तो आप देख सकते हो बैटल ऑफ बिठोड़ा की जब बात आए तो कौन-कौन थे, एक तरफ तो हो गए कुशल सिंह चंपावत तो आहुआ, और साथ में जो रिवोल्टर्स थे, जो रिबेलियंस थे सोल्जर्स वो, और अगेंस्ट में थी जोधपुर की आर्मी प्लस ब्रिटिशर्स के लीडर। तो ऐसे करके इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट होता है और इस फर्स्ट कॉन्फ्लिक्ट में जिसमें बिठोड़ा का बैटल हम जिसको बोलते हैं, उसमें ये जो कुशल सिंह चंपावत थे इनकी जीत होती है। तो इस घटना के बाद में जो एजीजी जॉर्ज लॉरेंस था उसने आहुआ की तरफ एक फोर्स भेजी। अब 18 सितंबर 1857 को एक फियर्स ज़बरदस्त बैटल लड़ा जाता है और जो रिबेलियस होते हैं ना, वो उन मतलब एक तरफ तो रिबेलियस हो गए, कौन से, वही rebel of Erinpura cantonment plus में ये कुशल सिंह चंपावत, और दूसरी तरफ हो गया कौन, लॉरेंस ने जो भेजी फोर्स थी वो, उन दोनों के बीच में लड़ाई होती है और इसमें इनकी फिर से जीत होती है जो विद्रोही होते हैं उनकी। तो इस टाइम पे जो पॉलिटिकल एजेंट था ना यहाँ पे जोधपुर वाले रीजन में, जिसका नाम था कैप्टन मॉन्क मैसन, क्या नाम था, कैप्टन मॉन्क मैसन, उसको मार दिया। और मारने के बाद में इसकी बॉडी को है ना जोधपुर के मेन दरवाजे पर ले जा करके और उल्टा लटका दिया था उसको। तो आप देख सकते हो कि किस तरीके से एक डर बैठाना चाहते थे इंग्लिश लोगों के बीच में कि भाई अब आपका रूल ख़त्म होने वाला है, आप यहाँ से जाओ। तो ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ा एक मैसेज दिया गया था रिबेलियंस विद्रोहियों के द्वारा। अब ये बहुत गजब की एक हार होती है ना, तो जो एजीजी जॉर्ज लॉरेंस डिसा जो था वो और एक ब्रिगेडियर था जिसका नाम था होम्स, ये दोनों मिलकर के और फिर अपनी सेना लेकर के आते हैं आहुआ की तरफ। ठीक है, मैं रिपीट कर रहा हूँ, एजीजी जॉर्ज लॉरेंस डिसा और ब्रिगेडियर होम्स, ये दोनों मिलकर के और अपनी खुद की एक आर्मी लेकर के आते हैं, कंबाइंड आर्मी, और आहुआ पर अटैक कर देते हैं और उसमें भी एक ज़बरदस्त लड़ाई होती है। तो इसमें क्या होता है, ये कहीं ना कहीं जो विद्रोही होते हैं ना उनकी हार होती हुई दिखती है। तो कुशल सिंह जो था वो सलूम्बर चला जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद में ब्रिटिशर्स के अंडर में आ जाता है आहुआ। आहुआ को लूटा जाता है, बर्बाद किया जाता है बहुत बुरे तरीके से, आग लगा दी जाती है वहाँ पे घरों को इनको। और फिर जो सुगाली माता जिसका भक्त था कुशल सिंह चंपावत, उस सुगाली माता की जो मूर्ति थी उसको उठा करके अंग्रेज लोग कहाँ ले जाते हैं, अजमेर, और वो आज भी कहीं ना कहीं अजमेर म्यूजियम में प्रेजेंट है। तो ऐसे करके रिबेलियन जो थे उनको सप्रेस किया गया तीसरे बैटल में आकर के अंग्रेजों ने, अगर हम बात करें एरिनपुरा विद्रोह की, ठीक है। तो इस तरीके से ठाकुर कुशन सिंह ने फिर बाद में कुछ टाइम बीतने के बाद में ब्रिटिशर्स को के सामने सरेंडर कर दिया 8 अगस्त 1860 को। फिर उसके बाद में एक major Taylor investigation commission establish किया जाता है, ये इंपॉर्टेंट फैक्टर ध्यान रखना आप, major Taylor investigation commission establish किया जाता है, जो फिर अल्टीमेटली ये जो कुशल सिंह जो था उसको कुशाल सिंह या कुशल सिंह, सॉरी मैं कुशाल सिंह को कुशल बोल रहा हूँ इतनी देर से, कुशाल सिंह है क्योंकि इंग्लिश में वो नाम जो होता है ना तो रिपीट वही एक तरीके से दिखता है, तो कुशल सिंह या कुशाल सिंह आप कंफ्यूज मत हो जाना। तो कुशाल सिंह जो था उसको फिर बाद में फ्री कर दिया जाता है और कुशाल सिंह की फिर बाद में डेथ होती है उदयपुर में 1864 में। तो ऐसे आप देखोगे ये जो बैटल लड़ा गया था बैटल ऑफ आहुआ, इसको ब्लैक्स एंड वाइट्स का भी बैटल बोला जाता है। तो आप ये ध्यान रखना, battle of blacks and whites किस बैटल को बोला जाता है, तो वो है बैटल्स ऑफ आहुआ। अब ये ब्लैक एंड वाइट वाला जो सेगमेंट है ना, ये आपको सुनने को या देखने को मिल जाएगा राजस्थान के जो फोक सॉन्ग्स होते हैं ना वहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से एरिनपुरा वाला पार्ट है वो भी अपना कंप्लीट होता है। अब बात करते हैं कोटा रिवोल्ट की। कोटा रिवोल्ट में अगर बात करें तो कोटा के कैंटोनमेंट की अगर बात करें तो जो रिबेलियन फोर्सेस थी ना कोटा की, उन्होंने दो बंदों की लीडरशिप ने अपने विद्रोह को जाहिर किया। वो कौन थे? एक तो था मेहराब खान और दूसरा था जयदयाल कायस्थ। ये दोनों नाम बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि कोटा रिवोल्ट को लीड करने वाले पर्सनल्स कौन थे, कौन थे? तो वो हैं एक तो मेहराब खान, एक है जया जयदयाल कायस्थ। और ये शुरुआत कब हुई थी कोटा के रिवोल्ट की? फिफ्टींथ अक्टूबर 1857 में। ओके, वहाँ पर जो मेजर जनरल जो रेजिडेंट आर्मी लीडर जो था उसका नाम था बर्टन, उसके सर को काट दिया गया था और उसके सर के कटे हुए सर को पूरे सिटी में चक्कर कटवाया गया था कोटा की सिटी में, ठीक है। और ये ही नहीं, मेजर बर्टन को ही नहीं मारा था, इसके साथ में मेजर बर्टन के दो बेटे और एक डॉक्टर को भी मारा गया था। तो ऐसे एक तरीके से कोटा के रिवोल्ट का आगाज़ होता है। बट रॉबर्ट्स जो था, जनरल रॉबर्ट्स, उसके अंडर में ब्रिटिश फोर्सेस ने फिर से जो रिबेल्स थे उनके ऊपर अटैक किया और ऐसे करके 3 मार्च अट्ठारह सौ अट्ठावन को दोनों लीडर्स को फिर बाद में एक तरीके से फांसी पे चढ़ा दिया जाता है और कोटा के रिवोल्ट का भी एंड हो जाता है। तो कोटा, अब बात कर लेते हैं तात्या टोपे की। तात्या टोपे जिनका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहा 1857 के रिवोल्ट में, तो उनके बारे में थोड़ी जानकारी ले लेते हैं कि राजस्थान की जब बात आए तो तात्या टोपे कहाँ तक इन्वॉल्व थे। जून अठारह सौ अट्ठावन में तात्या टोपे जो थे वो राजस्थान में एंटर हो गए थे ग्वालियर के जो विद्रोही थे उनके साथ में मिलके, और इनको सहायता मिली नवाब ऑफ टोंक, टोंक के नवाब के द्वारा। जब उनकी फोर्स ने सपोर्ट करना शुरू किया था तात्या टोपे का, किसकी लीडरशिप में, under the leadership of Wazir Khan. ऐसे करके तात्या टोपे ने ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में अपना कैंपेन कंटिन्यू रखा। बट जैसे ही वो मेवाड़ की तरफ जा रहे थे बूंदी होते हुए, तो वहाँ पर जनरल रॉबर्ट्स के द्वारा भीलवाड़ा वाले रीजन में तात्या टोपे और उनके साथ में जो सेना थी उसकी हार हो जाती है। फिर इसके बाद में तात्या टोपे फिर से एक बार कोशिश करते हैं राजस्थान में एंटर होने की, और ऐसे करके दिसंबर अठारह सौ अट्ठावन में तात्या टोपे फिर से बांसवाड़ा में एंटर होते हैं, मतलब राजस्थान में फिर से एंटर होते हैं और बांसवाड़ा चले जाते हैं। और इस वजह से, इस डर की वजह से जो महारावण लक्ष्मण सिंह जो था ना बांसवाड़ा का, वो जंगलों में भाग जाता है इस डर से, ठीक है, कि अंग्रेज अब मारेंगे, या तो ये मारेगा या फिर अंग्रेज मारेंगे, ऐसे करके डर हो गया तो वो चले गए। अल्टीमेटली होता क्या है, ये जैसे ही जो नरवर के जंगल थे वहीं पे बांसवाड़ा वाले रीजन में नरवर के जो फॉरेस्ट थे उनमें चले गए, तो वहाँ पर इनका ही एक साथी जिसका नाम था मान सिंह नरूका, उसने धोखा दे दिया और ब्रिटिशर्स को इन्फॉर्म कर दिया कि बोला तात्या टोपे तो नरवर के जंगलों में है। तो ब्रिटिशर्स ने इनको पकड़ लिया और अल्टीमेटली 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ, मतलब 18 अप्रैल 1889 को इनको फांसी की सज़ा दे दी गई। तो राजस्थान में भी एक सिग्निफिकेंट रोल अपन देख सकते हैं तात्या टोपे का ड्यूरिंग 1857 रिवोल्ट। ऐसे ही Bharatpur Revolt की बात करें तो भरतपुर में, पुर में भी फोर्सेस जो थी उन्होंने भी रिबेल किया, रिवोल्ट किया, विद्रोह किया 31 मई अठारह सौ सत्तावन को। और इस टाइम पे इनका जो पोस्टेड मेजर जनरल था उसका नाम था मेजर मॉरिसन, वो आगरा भागना पड़ा था उसको वहाँ से। तो आप ये जो नाम बता रहा हूँ उन्होंने कि कौन से ब्रिटिश पर्सनल्स वहाँ पे पोस्टेड थे, तो वो चीज़ अपने को ध्यान रखनी है, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं कि मैच द फॉलोइंग, या फिर कई बार ये पूछ लिया जाता है कि ये जो पर्टिकुलर ब्रिटिश ऑफिसर था ये कौन सी कैंटोनमेंट से एसोसिएटेड था, तो अपने को ध्यान रहना चाहिए। इसके अलावा Dholpur Revolt, इसका जो लीडर था, जो रिवोल्टर्स थे, इसके दो लीडर थे, एक तो राव रामचंद्र और एक था हीरालाल, ठीक है। तो अल्टीमेटली इनको फिर बाद में जो ये जो थे ना ब्रिटिशर्स, वो सारे के सारे आगरा की तरफ चले गए थे, ठीक है। तो कहने का मतलब आगरा वाला रीजन वहीं पे कन्फाइंड था। तो आप कह सकते हैं कि जो भी इम्पोर्टेंट अपन ने देखी, जैसे भी कैंटोनमेंट्स जो भी थी जहाँ पर रिवोल्ट आउटब्रेक हुआ राजस्थान में, तो वहाँ पर अपन ने देखा कि क्या-क्या काम हुआ, क्या-क्या डेवलपमेंट्स हुए थे। इसके अलावा अब इम्पोर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं इस म्यूटिनी से रिलेटेड। देखो, 1857 की म्यूटिनी में जब एक तरीके से ट्रायल चल रहे थे तो सबसे पहली फांसी की सज़ा किसको दी गई थी? तो उसका नाम था अमरचंद काठिया। क्या नाम था? अमरचंद काठिया। ये बीकानेर का था। ये पहला बंदा था जिसको फांसी की सज़ा दी गई थी। ऐसे ही जयपुर का जो महाराजा राम सिंह सेकंड था इस 1857 के रिवोल्ट के टाइम पे, उसने ब्रिटिशर्स का अपनी आर्मी भेजकर भी हेल्प की और वेल्थ से भी हेल्प की, मतलब धन और सेना दोनों चीज़ें भेजी थी इस राम सिंह ने, ठीक है। और इसके जवाब में राम सिंह को अंग्रेज़ों के द्वारा क्या दिया गया? सितार ए हिंद की उपाधि दी गई थी। और साथ में जो कोटपूतली परगना था वो भी फिर राम सिंह सेकंड को दे दिया गया था। तो ऐसे करके महाराजा राम सिंह सेकंड ने किस तरीके से ब्रिटिशर्स की हेल्प की वो देखा। और महाराजा सरदार सिंह ऑफ बीकानेर ये इकलौता ऐसा रूलर था जो अंग्रेज़ों का साथ देने के लिए पंजाब के बाडलू तक पहुंच गया था कि कैसे भी करके इस विद्रोह की आग को दबाया जाए। तो इस वजह से महाराजा सरदार सिंह का जो बीकानेर का था, इसका नाम आता ही रहता है जब भी हम 1857 के रिवोल्ट की बात करें राजस्थान के पर्सपेक्टिव में। तो इस तरीके से आज का अपना डिस्कशन यहीं ख़त्म होता है। वीडियो में आपको आई होप समझ में आया होगा। बाकी चीज़ें अपन और कैरी ऑन करेंगे, जिसमें नेक्स्ट जो सेगमेंट है वो है राजस्थान में जो पॉलिटिकल अवेयरनेस है वो किस तरीके से स्प्रेड हुई, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ का रोल रहा, वो अपन जानने की कोशिश करेंगे। So thank you very much. और नोट्स आपको रिक्वायर्ड है तो आपको प्रोसेस मैंने बता दिया है पहले ही। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लो। Thank you.